असलाम वालेकुम सब्सक्राइब करेंगे तो डेल आइकन को जरूर टेच कीजिएगा ताके आपको मैरी अगली वीडियो की notifliction आ जाएए और मैरी वीडियो को जरूर एक लाइक कर देना और जो मैरी वीडियो को like कर देए उन सब को मेरी परफसे ठेक्वी सो माँच असलाहाएकुम देखिए कितनी क्यारी सी गुडिया है हमारी सीजा आप सब को सलाम दे रही है तो अभी यह जाने वाले हैं राजगोट तो इनके पापा इनको लेने आएंगे तो अब इनका सब गुमना पिरना तो हो गया है तो अभी यह एक-दो दिन में वापिस चले जाएंगे तो हमें तो बिलकोई भी अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि यह जब घर में हमारा थे तो बहुत ही रोनक है आ जाती है, और सची रोनक तो बच्चों से ही होती है तो अची जाने नया फ्रोक पेला हुआ है और देखिये मेचिंगी नाखा है इन्हें जो पीर नाखा हुआ है ना, सीर में देखिये पोनी छोटी सी वाली वीवर उन्हें लूजर भी मेचिंग नाखा हुआ है अब इनका मूड जरा भी नहीं है, इनका मूड अभी ओफ है तो चाई नहीं भी है तो चड़िए मेरी प्यारी सी बांजी के लिए में चाई बनाऊँगा गुड मॉर्निंग जी तो यहाँ पे सुबह का टाइम हो गया है और यहाँ पे नास्ते की तयारिया सुरू हो गई है तो यहाँ पे बाजरी की रोटी भी बना ली थी घी वाली और गेहू की रोटी भी बना ली थी और घी गुड गरम कल लिया था और यहां पर पापड भी तल लिये हैं और चटनी बना ली है टमाटर और हरी मिर्च की और लसन डाल के तो यह खाने में बहुत ही अच्छी लगती है और यहां पर चाई भी बन गई है और अब सिर्फ अंडे ही बनाने के बाकी है तो मैं अंडे बना रही हूँ तो यहां पर सब को नास्ता लगा दिया तो सब नास्ता करने बेट जाएंगे तो देखिए यहां पर दिनर का टाइम है तो भाई हम सब को लेके पिजा खाने आये हुए थे तो यहां पर देखिए किस तरह से लिखा हुआ है वी लव जो नागट तो यह दिखने में दूर से बहुत ही अच्छा लग रहा था तो देखी बड़े भाई तो यहाँ पर पहले सब side dish दी जाती है तो यह हम हाथ से ले सकते हैं यह हमें नहीं करते ही है खुद हमें हाथ से लेनी होती तो देखी यहाँ पर कितनी item है और foods भी रखे हैं तो मुझे तो ये वाइट वाला पास्ता और जो रशेन सलाड आता है वो मुझे बहुत ही पसंद है और देखिए यहाँ पे गार्लिक राइस, नोडल्स, मंचूरियन और दो टाइप के सूप भी है यहाँ पे एक तो टमाटर सूप है टमाटर का सूप वाता है न वो और एक चाइनिज सूप है और यहाँ पे है पानिपूरी का स्ट्रोल देखिए तो यहाँ पे अनलिमिट है आप जितनी चाहे इतनी पानिपूरी भी खा सकते है तो यहाँ आके पहले बच्चों ने तो पानिपूरी ही खाई और ऐसे भी बच्चों को तो पानिपूरी ज्यादा प पसंद आती है तो देखिए यहां पे सूरेन ने पूरा मुझ भर लिया है पानी पूरी से और भी खा भी नहीं पा रहे हैं और सिजा बोल रहे हैं कि खाला मुझे आप गोदी में ले लो तो मैंने इने गोदी में ले लिया है और अब सब यहां पे साइड डिस्ट खाने बहुत ही थी इंबली जैसे कि इंबली का इसमें पेस्ट लगाया गया हो बहुत ही ज्यादा खटी थी लेकिन खाते से तो एकदम सोफ्ट थी क्रिस्प्री टाइप की और मुझे तो रस्यन सलाट और वाइप पास्ता मुझे बहुत ही पसंद है तो देखिए यहां सीजा न और मसूदा ने पीजा श्टार्ट कर दीये हैं तो यहां सबसे पहले कार्लिक ब्रेट दी जाती है हमें तो यहां पे मैं आपको दूसरी तीसरी बार यह पीजा का वीडियो दे रही हूं कि हमारे यहां सबको पीजा ज्यादा पसंद आता है इसलिए हम पीजा पार्टी बगेरा हो किसी कबड़े हो या कहीं भी जाना हो मन चाहे तो हम यहां पे पीजा खाने आ जाते हैं तो यहां पे कितनी जात के पीजा होते हैं पीजा होते हैं तो यह में सिर्फ एक एक पीज देते हूं और आपको जो पसंद आये तो आप रिपीट भी ले सकते हैं और कोल्डिंग भी यहां तीन टाइप की होती है सेवन अप होती है कोला होती है और और ओरेंज की तीन टाइप की यहां पर कोल्डिंग होती है तो यहां गार्लिक ब्रेड और मार्गरीटा पीजा है तो यहां पे गार्लिक ब्रेड रट इतनी सोफ्ट और एक्स्ट्रा हरीमिर्च लगाके भाही ने बन वाई थी तो बहुत ही ज्यादा स्पैसी लग रही थी और खानें में बहुत ही ट्रेस्ट लग रही थी जो पीजा हैस drag foreign नेम भूल गई हूँ मुझे कुछ यादी नहीं लेकिन ये बहुत ही अच्छा था एकदम क्रिस्पी वाला था और जो नीचे से लेर होती और एकदम खारी जैसी लग रही थी और बहुत ज्यादा स्पाइसी था ये पीजा तो ये पीजा तो किसी ने नहीं लिया में और बड जो नीच वाला था और थोड़ा इसका स्वात टेंगी था खट्टे वाला एकदम और ये गालिक ब्रेड है मैंने पीजा से ज्यादा गालिक ब्रेड ही खाई है मुझे गालिक ब्रेड बहुत ही पसंद है तो इस तरह से हम सब ने बहुत सारा एंजोई किया पीजा खाने मे और यहां पर लास्ट में हमें आइस क्रीम भी दी जाते है तक तो यहां का रेट 200 रूपे था यानि कि 200 रूपीज तो अभी यहां पर इसकी पीज़ा का रेट बढ़ गया है तो 220 रूपीज हो गया है तो देखी हमने खा लिया है और बाहर निकल गई है तो बच्चे सब यहां पर फोटो क्लिक करवा रहे थे तो मैंने भी थोड़ी सी क्लिप बना ली तो दिखें यहां पर चारों फाई बेहन खड़े हुए है तो मैं बार से आपको इस रियल पीज़ा का व्यू दिखाती हूँ तो यहां पर लिखा है ओपन तो भी चालू है यहां पर पीज़ा खाना स्टार्ट है अभी तलक तो यहां के पीज़ा बहुत ही अच्छे और शोफ्ट होते हैं और चीज भी बहुत ज़्यादा इसमें डालते हैं और यहां की सर्विस भी बहुत ही अच्छी है तो देखिए ये रियल पीज़ा तो ममा नहीं आई थी वो घर पे ही है भाई के तो भाई ने यहाँ पे पेक करवा लिया है इनके लिए पीज़ा और देखिए यहाँ पे सिजा बेट गिये हैं बर्गमेन पे और वो भाई को बुला रहे हैं तो देखिए ये मामो और बांजी का प्यार तो वो बोल रहे थे कि मैं आपके साथ में ही घर आऊंगी गाड़ी पे मुझे रिक्सा में नहीं जाना है तो ये जुनागण में जांजेरा रोर पे है तो मैं आपको यहाँ पे का व्यू दिखाती हूँ तो आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो प्लीज आप सब्सक्राइब कर लेना एक बेल आइकन को जरूर टच करना और एक लाइक भी जरूर कर देना तो देखिए यहाँ का व्यू इसी के साथ व्लोग का में एन्ट करती हूँ अब अगले वीडियो में मिलते हैं अल्ला हाफिज दूआ में याद रखना